श्री गनेशाय नमाहा नमशकार दोस्तों दोस्तों ये राशी फल चंद्रा राशी पर आधारित है चंद्रमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिती ही लेकर आती है इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में आठवे स्थान में रहेंगे इस जगे पर चं प्रभाव में होने से इस दिन आपका मन परेशान रह सकता है चिंतित रह सकता है आप किसी पुरानी उल्जन में उल्जे नजर आओगे इस समय में किसी अपने की याद भी आपको सता सकती है इस समय में आप इमोशनली काफी विक्र होगे जी हाँ इस समय में आप इमोशनल ही दुखी हो सकते हो और आपके आसपास के लोगों को आप अपने स्वभाव वकटू बोली की वज़े से दुखी कर सकते हो इसलिए आज आप शांत रहे और अपने कामों में व्यस्त रहे पैसों का लेंदेन करना इस दिन ठीक नहीं रहेगा लेकिन अचानक से धनप्राप्त है जिसके बारे में आपने बिल्कुल भी नहीं सोचा था और वो काम जिसे लेकर आप confident है उसमें असफलता भी आपको दिख सकती है इस वज़े से surprise इस समय में मिल सकता है वो surprise अच्छा भी हो सकता है और वो surprise आपको दुखी भी कर सकता है इसलिए ये दिन आपको साउधानी पुर्वक निकालना ज़रूरी होगा इस समय में आपके शत्रू आप पर हावी हो सकते है तो आपको साउधानी बरतनी काफी ज़रूरी रहेगी इस समय में यात्राए भी संबल कर करनी होगी चोट लगने की योग भी बन रहे है इस समय में सेहत से संबन्दित परेशाने भ बहुत बढ़ान जरुरी है इस दिन के लिए अगर कोई प्लान बनाए है तो उसमें असफलता मिल सकती है तो थोड़ा साओधान रहे उपाई जरूर करे ताकि दिन आप के लिए बहईटर बन सकें ये जानकारी आपको सतर करने के लिए है पहले से उपाय कर ले तो हो सकता है दिन बहुत बढ़िया जाए। स्टुडेंट्स के लिए भी ये दिन कुछ खास नहीं रहेगा, पढ़ाई में कॉंसेंट्रेट नहीं कर पाओगे, कोई ना कोई रुकावट आपको डिस्टर्ब कर सकती है। जरूरी रहेगा, इस दिन आपको तोल मोल कर बोलना अच्छा रहेगा और एक दूसरी की गलतियों को इस दिन नजर अंदाज करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा, इस दिन आपको बड़ा एहम फैसला ना ले, थोड़ा रुक जाये तो ज्यादा अच्छा रहेगा, इस समय म में किसी भी उपाय से ज्यादा शक्ति होती है तो अपने इश्ट देव को याद करे उनका आवाहन करे और उनसे प्रार्थना करे कि आपका दिन काफी अच्छा रहे मोज मस्ती भरा रहे दोस्तों साथ ही इस दिन मंदिर जरूर जाए और भगवान से प्रार्थना करे और अभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्गदरशन की तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तों सभी राशी के ल भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सपलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है। और इस स्थिती में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है। दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है, जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है, हमारे जीवन को प्रभावित करती है। और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारो तरप एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते। इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है, जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है, जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं। दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती हैं, कहीं से भी बाहर सी आती हैं, कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं, कहीं पर भी उतार देते हैं, कुछ-कुछ लोग तो घर के entry के main door के सामने ही जूते या चपल डाइरेक्ली उतार देते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चप्पल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते च ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे का काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साफ रखें क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते है घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते है त तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाड़ू, गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए, वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपको ये चीजे कंगाल बना सकत तो घर में ऐसी चीजों का मौझूद होना शुब नहीं माना गया है, इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है, इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उरजा का संचार होता है, और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़ चीड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर के हम पर प्रभाव डाल रही है तो इ इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद